सबसे पहले इस टाइटल को देखते हैं, इम्बैटल्ड सीएम। इम्बैटल्ड का मतलब होता है कई प्रॉब्लम्स या कई समस्याओं से घिरे हुए होना। तो यहाँ हम बात करने वाले हैं सीएम की, जो कि कई प्रॉब्लम्स या कई डिफ़िकल्टीज से घिरा हुआ है। Anti graft moves should not be overshadowed by political motive. Anti graft moves का मतलब हुआ भ्रष्टाचार के खिलाफ कदम। ओवरशैडो का मतलब होता है किसी चीज़ को फीका कर देना, यानी कि किसी चीज़ का प्रभाव ज़्यादा हो जाए और वो किसी अन्य चीज़ के प्रभाव को कम कर दे, तो उसको हम बोलते हैं ओवरशैडो कर देना, किसी को छाया में डाल देना, एक तरह से निश उसका प्रभाव जो है वो कम कर देना। By political motive. Political motive का मतलब हो गया कि आपका कोई राजनीतिक मकसद, राजनीतिक उद्देश्य। कहने का मतलब यह है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ उठाए जाने वाले जो कदम हैं उनके ऊपर राजनीतिक मोटिव की छाया नहीं पड़नी चाहिए। ध्यान से समझें इसे कि भ्रष्टाचार के खिलाफ जो एक्शन लिए जा रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि वे जो एक्शन हैं वे किसी राजनीतिक मकसद से प्रेरित हैं, उनके पीछे राजनीति तो नहीं है, ये इसका मतलब हुआ। Politico legal cases have a momentum of their own, कि कानूनी केसेस जो कि राजनीति से भी जुड़े हुए होते हैं, have a momentum of their own, तो इस तरह के जो केसेस होते हैं उनकी अपनी अलग ही चाल होती है, यानी कि नॉर्मल केसेस की चाल अलग होती है और जो राजनीतिक केस होते हैं उनकी चाल अलग होती है। डिपेंडिंग ऑन, इस बात पे डिपेंड करता है इस तरह के case, who is being prosecuted and who facilitate. Who is being prosecuted यानी कि किस पर अभियोग लगाया जा रहा है, एंड हु फैसिलिटेट, फैसिलिटेट का मतलब होता है सुविधाजनक बनाना और सुगम या आसान बनाना। फॉरवर्ड मूवमेंट, फॉरवर्ड मूवमेंट का मतलब हुआ आगे की ओर कदम बढ़ाना, एक्शन लेना। ऑन देयर प्रोसीजरल एस्पेक्ट, कि इस तरह के जो केसेस हैं उन केसेस में जो प्रोसीजर होता है, जो प्रक्रिया होता, प्रक्रिया होती है, एस्पेक्ट का मतलब होता है पहलू, पक्ष। तो कुल मिला के इस तरह के जो केस होते हैं उनकी चाल काफ़ी हद तक इस बात पे डिपेंड करती है कि ये जो केस है ये किसके अगेंस्ट लगाया जा रहा है और केस में जो एक्शन लेने वाला है वो कौन है। Who facilitates forward movement on their procedural aspects, कि जो केस है उसकी जो भी प्रक्रिया है उन पक्षों को कौन डील कर रहा है। आगे देखते हैं। A special court in Bengaluru has acted swiftly. Swiftly का मतलब होता है तेजी से। A special court in Bengaluru has acted swiftly to direct the state's Lokayukta police to investigate a complaint of corruption against Chief Minister Siddaramaiah. तो बेंगलुरु की एक विशेष अदालत ने बड़ी तेजी से एक्शन लेते हुए स्टेट के लोकायुक्त पुलिस को ये निर्देश दिए हैं कि इन्वेस्टिगेशन की जाए। एक जो कंप्लेंट मिली है, जो शिकायत मिली है, उस शिकायत के संबंध में इन्वेस्टिगेशन किया जाए। किसके खिलाफ की जाए इन्वेस्टिगेशन? चीफ मिनिस्टर सिद्धारमैया के खिलाफ, है ना, भ्रष्टाचार की जांच जो है उनके खिलाफ की जाए। The step comes in the wake of, in the wake of का मतलब होता है एज अ रिजल्ट ऑफ, किसी चीज़ को फॉलो करते हुए, कि ये जो कदम आया है, ये जो निर्देश आए हैं, ये किसके परिणाम स्वरूप आए हैं? Karnataka high court lifting the bar on the special court, कि कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले के बाद, यानी कि कर्नाटक हाई कोर्ट ने क्या किया, लिफ्ट का मतलब है हटा लेना, बार का मतलब होता है रोक, यानी कि स्पेशल कोर्ट पे जो रोक लगी हुई थी उस रोक को कर्नाटक हाई कोर्ट ने हटा दिया। इसके बाद में ये जो है स्पेशल कोर्ट का डायरेक्शन आया है। डीलिंग विथ, किस स्पेशल कोर्ट की बात हो रही है यहाँ पे? डील विथ का मतलब होता है किसी चीज़ को हैंडल करना, टैकल करना। Private complaints on the issue, कि इस मुद्दे से संबंधित जो निजी शिकायत प्राप्त हुई है उस स्पेशल कोर्ट की बात हो रही है। While upholding governor Thawarchand Gehlot, uphold का मतलब है इस बात को मेंटेन करते हुए, इस बात को कायम रखते हुए, यानी कि जो कर्नाटक हाई कोर्ट है उसने इस बात को कायम रखा है। किस बात को? गवर्नर थावरचंद गहलोत, ग्रांट का मतलब होता है मंजूरी देना, grant of permission to initiate, initiate का मतलब है शुरुआत करना, an investigation into allegations against the CM.
तो देखो कर्नाटक के जो गवर्नर हैं थावरचंद गहलोत, गहलोत, इन्होंने क्या किया था, परमिशन दी थी किस चीज़ की, कि भाई इन्वेस्टिगेशन जो है वो इनिशिएट की जाए। किसके खिलाफ, सीएम के खिलाफ, जो भी एलिगेशन है, जो भी आरोप हैं, उन आरोपों की इन्वेस्टिगेशन की जाए। तो ये जो परमिशन दी थी गवर्नर ने, उस परमिशन को अपहोल्ड किया है कर्नाटक हाई कोर्ट ने। The charges arise from, arise के साथ में आता है फ्रॉम प्रीपोजिशन। अराइज का मतलब है यहाँ पे उठना, यानी कि ये चार्जेस जो है वे कहाँ से आते हैं, कहाँ से उठते हैं, इस तरह से हम इसे समझ सकते हैं। बेनिफिट्स वर्थ 56 करोड़, वर्थ का मतलब है इतना, है ना, कि भाई कि, कितना वर्थ है इनका, कितना लायक है ये चीज़, है ना। ये जैसे कोई चीज़ है आपके पास, वो कि-, उसकी वर्थ क्या है, उसका अमाउंट क्या है। Worth 56 crore that his family allegedly derived from, derive के साथ में आता है फ्रॉम प्रीपोजिशन, इसका मतलब होता है प्राप्त करना। दी अलॉटमेंट, अब देखो चार्जेस क्या हैं, चार्जेस, चार्जेस हैं कि सीएम और उनकी फैमिली जो है उनने बेनिफिट्स प्राप्त किए, कितने मूल्य के, लगभग 56 करोड़ मूल्य के। और ये कहाँ से प्राप्त किए उन्होंने, कथित तौर पे ये 56 करोड़ उनको प्राप्त हुए from the allotment of 14 compensatory sites by the Mysuru Urban Development Authority to his wife. कि जो एम यू डी ए है उसके द्वारा क्या किया गया, देखो ये जो डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ होती हैं इनको जब ज़रूरत पड़ती है तो ये क्या करती हैं, ज़मीन अधिग्रहित करती है और बदले में हर्जाना देती है, मुआवजा देती है। तो उसी उसी मुआवजे को कहा गया है कंपनसेशन। तो क्या हुआ कि जो सीएम है उनकी वाइफ है, उनको कंपनसेशन के रूप में एम यू डी ए की तरफ से 14 साइट्स जो है प्राप्त हुई और इस तरह से उन्हें जो है एक तरह से 56 करोड़ का फायदा हुआ। और ये जो फायदा है वो एक तरह से लीगल नहीं था, इस तरह के आरोप हैं। मिस पार्वती, ये कौन है, सिद्धारमैया की wife, who was one of those whose land had been acquired. तो ये जो मिस पार्वती हैं ये उन लोगों में से हैं whose land had been acquired, कि जिनकी की ज़मीन को अधिग्रहित किया गया था एम यू डी ए के द्वारा, एंड डेवलप्ड, और इस ज़मीन को अधिग्रहित करने के बाद में डेवलप किया गया फॉर अ रेसिडेंशियल लेआउट। वहाँ पे क्या किया गया, एक रेसिडेंशियल जो है यूनिट या रेसिडेंशियल इकाई जो है वहाँ पे तैयार की गई। लेआउट का मतलब होता है कोई डिज़ाइन, जैसे कोई भी चीज़ है उसको किस तरह से डिज़ाइन किया गया है, अरेंज किया गया है। तो एक रेसिडेंशियल लेआउट जो है डेवलप किया गया, उसके लिए ज़मीन अधिग्रहित की गई एम यू डी ए के द्वारा, और इसके बदले में जो है हर्जाने, हर्जाने के रूप में या क्षतिपूर्ति के रूप में बेनिफिट्स जो है एमयूडीए के द्वारा दिए गए। The high court rejected Mister Siddaramaiah's stand. Stand का मतलब होता है पक्ष, कि भाई आप क्या कहना चाहते हो। तो हाई कोर्ट ने मिस्टर सिद्धारमैया के पक्ष को खारिज कर दिया। क्या बात सिद्धारमैया ने रखी थी? That Mister Gehlot had acted in undue haste. Undue haste का मतलब होता है गैर जरूरी जल्दबाजी। In issuing a show cause notice on the very day the complaint was received. तो मिस्टर सिद्धारमैया ने कोर्ट में ये बात रखी कि मिस्टर गहलोत जो हैं उन्होंने गैर जरूरी जल्दबाजी दिखाई थी। किस चीज़ में? शो कॉज नोटिस इशू करने में। मिस्टर गहलोत ने सिद्धारमैया के अगेंस्ट जो है शो कॉज नोटिस जो है इशू की, इशू किया था और ठीक उसी दिन जिस दिन शिकायत मिस्टर सिद्धारमैया के अगेंस्ट प्राप्त हुई थी। And had shown non application of mind. Mister Siddaramaiah का कहना था कि मिस्टर गहलोत जो हैं उन्होंने दिमाग का प्रयोग नहीं किया while approving the beginning of a probe, कि जब उन्होंने अप्रूवल दिया, मंजूरी दी, किस चीज़ की? The beginning of a probe, कि जब उन्होंने जांच के आदेश दिए तो इस दौरान उन्होंने माइंड का प्रयोग नहीं किया, ऐसा सिद्धारमैया का कहना था कोर्ट में। It further rejected the argument, कि जो हाई कोर्ट है, फर्दर का प्रयोग करते हैं हम कुछ और ऐड करना चाहते हैं जब बात में, इट फर्दर रिजेक्ट का मतलब है खारिज कर देना द आर्ग्यूमेंट। तो हाई कोर्ट ने इस आर्ग्यूमेंट को भी खारिज कर दिया। किस आर्ग्यूमेंट को? That the governor should follow the advice of the council of ministers in this. देखो जनरली क्या है कि गवर्नर जो भी डिसीजन लेता है उन डिसीजन में जनरली गवर-, गवर्नर करता क्या है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बात को फॉलो करता है। तो इस बात को भी हाई कोर्ट में मिस्टर सिद्धारमैया की तरफ से रखा गया कि गवर्नर जो हैं उन्होंने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की सलाह को फॉलो नहीं किया, यानी कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स थी उसने मना किया था, जो मंत्रिमंडल था उसने मना किया था, जांच न करने को कहा था, लेकिन गवर्नर ने उस सलाह को नहीं माना। तो ये इस तर्क को भी कोर्ट ने खारिज कर दिया। ऑल्सो रिजेक्टेड वाज, साथ ही साथ इस बात को भी कोर्ट की तरफ से खारिज कर, कर दिया गया। Also rejected was the contention. Contention का मतलब होता है किसी तरह की कोई दावेदारी। That the prior approval requirement प्रायर का मतलब हो गया पूर्व, प्रायर अप्रूवल का मतलब हो गया पूर्व सहमति। Requirement under section 17 A of the Prevention of Corruption Act for opening a probe can only pertain to a police officer and not any private complainant. अब देखो ये जो सेक्शन 17 ए है प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत जो 17 ए है वो क्या कहता है, ये किस बारे में है, ओपनिंग अ प्रोब, एक जांच खोलने के बारे में। तो ये क्या कहता है कि भाई अगर ये जांच जो है ओपन करना है तो वो जांच जो है संबंधित हो सकती है। परटेन का मतलब होता है संबंधित होना और इसके साथ आता है to preposition. Pertain to a police officer and not any private complainant. तो यानी कि ये जो वो जो जांच है वो सिर्फ पुलिस ऑफिसर से संबंधित हो सकती है, किसी प्राइवेट कंप्लेनेंट से संबंधित नहीं हो सकती है ना, निजी शिकायतकर्ता से संबंधित नहीं हो सकती। इस बात को भी कोर्ट ने खारिज कर दिया। The high court verdict narrate, narrate का मतलब है कुछ कहना, कुछ बताना। तो हाई कोर्ट वर्डिक्ट का मतलब है फैसला। तो हाई कोर्ट का ये जो फैसला है वो इस चीज़ को नरेट करता है, इस चीज़ को बताता है। The facts behind the way in which Miss Parvati came to possess, possess का मतलब होता है उस चीज़ को आप, किसी चीज़ को के आप मालिक बन जाते हो, उसको आप पजेस कर लेते हो। The land through a gift deed from her brother. तो हाई कोर्ट का जो फैसला है वो उन फैक्ट्स को बताता है जो कि पीछे हैं। किस चीज़ के पीछे हैं कि भाई किस तरह से मिस पार्वती जो है वो लैंड की मालिक बन गई थ्रू के माध्यम से, a gift deed from her brother, यानी कि मिस पार्वती के जो भाई हैं उनकी तरफ से उन्हें जो है गिफ्ट के रूप में एक तरह से ये संपत्ति मिली। Who had purchased the land, अब देखो मिस पार्वती के जो ब्रदर हैं, who had purchased the land, इन्होंने ज़मीन खरीदी थी फ्रॉम अ पर्सन, एक व्यक्ति से, long after its acquisition had been notified, यानी कि बहुत लंबे समय बाद, एक्विजिशन का मतलब है अधिग्रहण, हैड बीन नोटिफाइड, कि ज़मीन का जो अधिग्रहण था उसका नोटिफिकेशन जारी हो गया था और उसके बहुत लंबे वक्त के बाद मिस पार्वती के भाई ने वो ज़मीन जो है खरीदी थी। And the compensation amount deposited in the court, और जो कंपनसेशन अमाउंट था, वही कंपनसेशन का मतलब होता है एक तरह से क्षतिपूर्ति या हर्जाना, वो अमाउंट जो है कोर्ट में डिपॉजिट किया गया था।
It justifies the governor acting on his own discretion. High court जो है, जस्टिफाई का मतलब है उचित ठहराना। द गवर्नर, तो हाई कोर्ट ने गवर्नर के एक्शन को उचित ठहराया। एक्ट ऑन का मतलब है एक्शन लेना, on his own discretion, discretion का मतलब होता है आपके खुद के माइंड का प्रयोग करना, अपने विवेक का प्रयोग करना। ऑन द ग्राउंड यानी कि इस आधार पे हाई कोर्ट ने गवर्नर के एक्शन को जायज ठहराया that the council of ministers was biased. Biased का मतलब होता है पक्षपातपूर्ण होना, निष्पक्ष न होना, टुवार्ड्स द सीएम, कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स थी, जो मंत्रिमंडल था, वो सीएम के प्रति पक्षपातपूर्ण था, इसलिए गवर्नर का जो एक्शन था वो जायज था। And its advice to the governor to reject का मतलब है खारिज कर देना, द रिक्वेस्ट फॉर सैंक्शन का मतलब है अनुमति देना, वाज राइटली इग्नोर्ड। और मिनिस्टर, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो थी उसने गवर्नर को एडवाइस दी थी क्या कि भाई जांच के लिए मंजूरी न दी जाए। तो कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि गवर्नर ने अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एडवाइस को इग्नोर किया तो राइटली इग्नोर किया, इग्नोर का मतलब है नज़रअंदाज करना, तो राइटली इग्नोर किया, बिल्कुल ठीक किया। Its ruling on section 17A is rooted in an earlier Karnataka High Court decision, कि कोर्ट का जो फैसला है 17A के संबंध में उसकी जड़ें हम कहाँ पाते हैं? In an earlier Karnataka High Court decision, कि पूर्व में कर्नाटक हाई कोर्ट के द्वारा भी एक डिसीजन दिया गया था, उसी को ध्यान में रखते हुए वर्तमान सेक्शन 17A से संबंधित डिसीजन हाई कोर्ट ने दिया है। क्या था वो decision? That a private complainant has to produce the sanctioning authorities approval for the jurisdiction court to take cognizance of his complaint of corruption against a public servant. तो देखो पूर्व का एक उदाहरण था कि जो प्राइवेट कंप्लेनेंट है, अगर निजी शिकायत करता है कोई तो उसे जो है ना प्रोड्यूस करना पड़ता है क्या? Sanctioning authorities approval for the jurisdiction court. कि जुरिस्डिक्शन कोर्ट का मतलब है कि भाई जो अधिकार क्षेत्र वाला कोर्ट है, है ना, जहां भी आपका अधिकार क्षेत्र है, जिस कोर्ट में भी आप जो है अपनी कंप्लेंट लेके जा रहे हो, तो वहां आपको क्या करना पड़ेगा? सैंक्शनिंग अथॉरिटी का अप्रूवल जो है आपको रखना पड़ेगा।
टू टेक कॉग्निजेंस, कॉग्निजेंस का मतलब होता है संज्ञान लेना, कि भाई जैसे कोर्ट के पास मैटर आया और कोर्ट ने उस मैटर पे संज्ञान लिया, अमल किया। Cognizance of his complaint of corruption against a public servant, कि किसी पब्लिक सर्वेंट के अगेंस्ट भ्रष्टाचार की अगर कंप्लेंट है और कोर्ट उसका संज्ञान ले तो जो संबंधित जुरिस्डिक्शन कोर्ट होता है वहाँ पर जो सैंक्शनिंग अथॉरिटी है उसके अप्रूवल को, उसकी मंजूरी को प्राइवेट कंप्लेनेंट को रखना होता है। This aspect may be taken up on appeal. ये जो पहलू है, ये जो पक्ष है, इस अप, इस पक्ष को लेकर आगे अपील की जा सकती है। As also the court's rejection of, और इस संबंध में भी अपील की जा सकती है। किस संबंध में? कि कोर्ट ने क्या किया, रिजेक्ट कर दिया। किस चीज़ को? मिस्टर सिद्धारमैया की कंटेंशन, कि मिस्टर सिद्धारमैया ने जो प्रमुख रूप से बात रखी थी, देखो कंटेंड करने का मतलब होता है अपनी बात को दावेदारी के साथ रखना, that he had made no decision. Mister Siddaramaiah ने यह भी कहा कि भाई मैंने कोई डिसीजन नहीं लिया था या मैंने किसी तरह की कोई रिकमेंडेशन नहीं की थी in this M U D A matter, कि भाई ये जो एम यू डी ए का मैटर था ये एम यू डी ए के द्वारा ही लिया गया और इस डिसीजन मेकिंग में मैं इन्वॉल्व नहीं था, मैंने किसी तरह की कोई रिकमेंडेशन नहीं की थी। तो आगे अपील करते हुए मिस्टर सिद्धारमैया इस बात को रख सकते हैं टू जस्टिफाई, इस बात को जस्टिफाई करने के लिए the court allowing an investigation against him. देखो क्या है, to justify the court allowing an investigation against him, कि भाई कोर्ट ने इस बात को अलाउ किया क्या कि उनके खिलाफ जो है इन्वेस्टिगेशन की जाए। तो कहने का मतलब यह है कि मिस्टर सिद्धारमैया ने इस बात को रखा था, इस बात को कहा था कोर्ट में कि भाई एम यू डी ए का खुद का अपना डिसीजन था, मैंने इसमें जो है, मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं था। तो इस बात को अपील के रूप में मिस्टर सिद्धारमैया जो है रख सकते हैं। The question whether the governor was free from bias is also likely to arise. Likely का मतलब है ऐसा होने की संभावना है, अराइज का मतलब होता है कि भाई ये मुद्दा खड़ा हो सकता है, ये मुद्दा उठ सकता है। तो ये प्रश्न है कि गवर्नर जो हैं क्या वे पक्षपात से मुक्त थे, is also likely to arise. तो ये मुद्दा भी आगे उठने की उम्मीद है। बियॉन्ड फैक्ट एंड लॉ, कि कानून और तथ्यों के परे, the central question in this case is, मुख्य प्रश्न जो इस पूरे मामले में है वो ये, whether this is a genuine anti corruption move, कि क्या ये जो स्टेप लिया जा रहा है इस केस के संबंध में, क्या ये वास्तव में एक निष्पक्ष भ्रष्टाचार विरोधी कदम है या फिर और एन इंस्टेंस, या फिर ये एक एक उदाहरण है, एक घटना है ऑफ अ गवर्नर, कि एक गवर्नर जो है वो यूज़ कर रहा है द स्टेचुटरी पावर, अपने कानूनी अधिकार का, टू अलाउ इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन को अलाउ करने के लिए, और प्रोसिक्यूशन, प्रोसिक्यूशन का मतलब होता है अभियोग, to undermine a regime, regime का मतलब हो गया कोई शासन या कोई सरकार, अंडरमाइन का मतलब होता है किसी चीज़ के महत्व को कम करना, उसे और कमज़ोर करना। तो जो रियल प्रश्न है वो ये कि इस पूरे मामले में जो कुछ हो रहा है, क्या वो वास्तव में एक भ्रष्टाचार विरोधी कदम है, या फिर ऐसा तो नहीं कि गवर्नर जो है वो अपनी कानूनी पावर का इस्तेमाल जो है एक सरकार की, एक सरकार की जो स्थिति है उसे कमज़ोर करने के लिए गवर्नर कहीं ऐसा तो नहीं अपनी पावर का दुरुपयोग कर रहा है ना। तो ये प्रश्न जो है सर्वाधिक जो है महत्वपूर्ण है। तो ये था हमारा आज का एडिटोरियल।